तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा ग्यारह हिंदी नैतिक शिक्षा हरियाणा बोर्ड की किताब है आपकी, और इसका पाठ नंबर तेरह आज की इस वीडियो में Explain होने वाला है। पाठ का नाम है विश्वबंधुत्व व मानवता। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। लेकिन हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूं आपको इस कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन लिखा हुआ भी मिल जाएगा, वीडियोस भी मिल जाएंगी और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो भी अवेलेबल है। तो वेबसाइट और प्लेलिस्ट सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर से चेकआउट कर लेना। अब शुरू करते हैं इस खूबसूरत से पाठ को। पहले पाठ का नाम समझते हैं, विश्वबंधुत्व व मानवता, यानी कि ह्यूमैनिटी की हम बात करते हैं, इंसानियत, यानी कि सीधे शब्दों में कहे हम इंसान हैं, हमें दूसरे इंसान के दुख दर्द पीड़ाओं पर दया आती है, उसी को हम कहीं ना कहीं मानवता समझते हैं, मानवता कहते हैं। वैसे ही होता है कि विश्वबंधुत्व यानी कि पूरी दुनिया में भाईचारा, यानी कि हमारा कोई दुश्मन नहीं है, यानी कि हम खुशीपूर्वक इस धरती पर रह रहे हैं, जैसा कि हिंदू धर्म में आमतौर पर आपको सुनने को मिलता है, और बाकी ही जितने धर्म हैं सभी धर्मों का यही मानना होता है कि दूसरे धर्मों को बर्बाद नहीं करना, जो भी चल रहा है चलता रहने दो, लेकिन सभी इस पूरी दुनिया में जो प्राणी हैं, जीव जंतु है, जो इंसान है, हर किसी के साथ तुम्हें अच्छा व्यवहार करना है, खुशीपूर्वक रहना है। तो उसी के रिगार्डिंग ये चैप्टर होने वाला है। कुछ बातें कुछ लोगों ने बताई, कुछ जो है महान व्यक्तियों ने बताई, तो उन बातों के बारे में या वेद ग्रंथों में जो बातें हैं उनको यहाँ पे हमें सिखाया जाएगा, बताया जाएगा। ठीक है, चलो अब समझते हैं। हम सब जानते हैं कि विभिन्न धर्मों के संतों, पैगंबर और गुरुओं ने, ये देखो ये अलग-अलग धर्मों के अंदर जो व्यक्ति किसी धर्म का प्रचार करता है ना, अलग-अलग धर्म में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि पैगंबर होते हैं, शायद मुसलमान धर्म में होते हैं पैगंबर, वैसे ही संत शायद हिंदू धर्म में होते हैं, गुरु वगैरह भी, और ये जो है ना कुछ सिख धर्म में भी है, उनको जो है सेम सा ही देखा जाता है। तो ऐसे अलग-अलग लोग हैं जो अपने अपने धर्म का प्रचार करते हैं। उन सब ने अपने अपने समय में विश्वबंधुत्व व मानवता को केवल स्थापित ही नहीं किया बल्कि उनका प्रचार भी किया। यानी कि हर कोई, कोई भी ये नहीं चाहता ये दुनिया बर्बाद हो जाए। इतनी प्यारी खूबसूरत धरती जो कि जिसको हम मानते हैं कि इकलौता ग्रह है जिसके ऊपर जीवन है, और इस जीवन को हम खुद अपने हाथों से बर्बाद कर ले तो ये तो कोई लॉजिकल बात नहीं होती ना। तो इसीलिए हर उस समझदार व्यक्ति ने कोशिश करी कि इस दुनिया को बचाया जा सके। प्रत्येक संत ने अपनी अपनी वाणी में इसकी अनिवार्यता पर बल दिया कि ये जरूरी है, तुम्हें समझ आना चाहिए। विष्णु शर्मा द्वारा रचित पंचतंत्र में कहा गया है। पंचतंत्र एक किताब है, कहानियों की है वैसे तो, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारा ज्ञान भी है उसके अंदर। तो उसके अंदर क्या कहा गया है देखो, अयम निजः परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरितनानतु वसुधैव कुटुंबकम। यानी कि देखो इसका मतलब क्या होता है, अर्थात यह अपना है, यह पराया है।
ऐसी गणना तो केवल दिल वाले लोग या संकीर्ण हृदय वाले करते हैं, यानी कि जिनका मतलब ये मेरा है ये तेरा है, वो छोटा दिल होता है ना, जिनकी सोच छोटी कह सकते हो तुम, जिनका दिल छोटा होता है, वही लोग ऐसी बातें करते हैं। विशाल हृदय वाले लोगों के लिए तो यह सारी पृथ्वी ही संसार है। यानी कि समझ गए तुम। अगर हम बात करें कि हमारी क्या सोच है, ये घर मेरा है, मुझे पैसा अपने लिए कमाना है, मुझे जो काम करना अपने लिए करना है, मुझे इस दुनिया से कुछ फालतू लेना देना नहीं है और ये मेरा नहीं है, ये पराया है। तो अगर हम ऐसा सोचते हैं तो हमारा दिल कहीं ना कहीं छोटा हो चुका है, हमारी जो विचारधाराएं हैं वो मैच नहीं कर रही है। लेकिन अगर हम एक बड़े लेवल पे सोचें, जिसका दिल बिल्कुल ऐसे खुला दिल है, बहुत बड़ा दिल जिसको हम कहते हैं, तो उसके लिए वो सारी धरती पर कोई भी प्राणी हो, कोई भी जीव हो, व्यक्ति हो, मनुष्य हो, हर कोई जो है उनके लिए बराबर है और सभी को वो प्यार से बोलेगा, बात करेगा अच्छे से। तो ऐसा जो है ना जनरली आपने साधु संत पैगंबर गुरु बाबाओं में इन इन्हीं व्यक्तियों में देखा होगा, क्योंकि इन्हीं लोगों को दुनियादारी से अलग कुछ लेना देना होता नहीं है, कोई लालच नहीं होता, क्योंकि सारा पंगा होता है लालच का। ऐसे देखो इन्होंने सीधी सीधी बात कह दी हमको समझाने के लिए, लेकिन ये किताब हमें समझाने के लिए बनाई गई है, ना कि नंबर दिलाने के लिए कि भाई दस नंबर या बीस नंबर, मतलब जो भी है, कोई कोई दस बता रहा है, कोई बीस बता रहा है, जो भी है दस या बीस नंबर के बीच में जो किताब आएगी ये एग्जाम में, तो हमें दस नंबर से मोटिव नहीं है कि हमें दस नंबर चाहिए। हमारा मकसद यहाँ पे ये है कि हम यहाँ पे सीखे वो बातें जो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, जो प्राचीन काल से हम बोलते हैं हमारी संस्कृति इतनी प्राचीन है, ये है वो है, और आज हम उसी संस्कृति को गायब करते जा रहे हैं। तो इन्हीं मोटिव्स को ध्यान में रखते हुए किताबें आई हैं आपके लिए, ठीक है। तो समझो ये भावनाएं हैं, सिर्फ भावनाएं समझाने के लिए सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई गई हैं। यानी कि यहाँ पे कहने की कोशिश है आपका दिल जो है ना बहुत बड़ा होना चाहिए, आपको किसी से दुश्मनी अपना पराया नहीं होना चाहिए, मानवता होनी चाहिए, मानवता की भावना आपके अंदर होनी चाहिए। वैसी ही जो पंक्तियां हैं वो राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने भी इसी भावना को कुछ इस प्रकार से बताया। कैसे बताया? हम स्वदेश पर प्यार करें तो गर्व धरा पर, देश अंततः खर्व सर्व है विश्व चराचर। तो क्या कहा है देखो, जैन मत के वैसे तो हिंदी है ये कहने को समझ में आ जाएगा तुमको, सिंपल भाषा है। हम स्वदेश पर, स्वदेश होता है अपने देश पर प्यार करें तो गर्व धरा पर, धरा होती है धरती, तो हमें अपनी धरती पर, हमें अपने जैसे देश पे गर्व होगा, हम इस देश में जन्मे ये वो, हमें प्राउड फील होगा। देश अंततः खर्व सर्व है विश्व चराचर, और ये पूरा संसार भी ऐसा ही है, सब अपने अपने पे गर्व करते हैं और हमें जो है, हमें भी दुनिया के बारे में सोचना चाहिए यार कहीं ना कहीं। जैन मत के महान संत आचार्य भद्रबाहु के भी शब्द हैं, एक का मनुष्य जाई, अर्थात समग्र मानव जाति एक है। यानी कि यहाँ पे जो धर्मों वाला खेल चल रहा है ना, अगर हम इससे बाहर निकलते हैं तो हम इंसान हैं। जैसे कि आपने, आप इलेवेंथ में आ चुके हो, आप समझदार हो गए हो, है ना, थोड़ा बहुत नॉलेज आ गई है, काम चलाओ सी। अगर आपने कभी ध्यान दिया हो, जब भी हम कभी अंतरिक्ष में या भारत पे या फिर अमेरिका से, यूरोप से कोई भी मतलब ऐसे जो सैटेलाइट वगैरह अंतरिक्ष में भेजता है, जो कि ऐसे होता है कि कहीं हमको एलियंस को सैटेलाइट मिल जाए, तो हम क्या कहते हैं उसमें, हम ये कहते हैं कि ये सैटेलाइट जो है नासा वालों ने भेजी है, ये इंडिया वालों ने नहीं कहते ना, हम कहते हैं इंसानों ने भेजी है। अब सारी वैसी बातें यहाँ पे भी कि हम इंसान हैं, हम पहले हमें इंसानियत देखनी पड़ेगी, बाद में इंसान को पहले समझो, बाद में देखो धर्म वर्म वो मामला क्या है। स्वामी रामतीर्थ के ये शब्द भी इसी ओर संकेत करते हैं। विशाल विश्व यानी कि इतना बड़ा संसार जो है ना मेरा घर है और उपकार करना मेरा धर्म है। गुरु ग्रंथ साहिब का भी यही उपदेश है। मतलब सभी धर्म के लोग ये मानते हैं, ये चाहते हैं कि ये संसार एक हो जाए और आपस में नफरतें भुला दें। अव्वल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत दे सब बंदे, एक नूर तो सब जग उपजाया, कौन भले कौन मंदे। देखो क्या कहा इन पंक्तियों में, इस जगत में एक ही परमात्मा है, वह सभी जन उस परमात्मा के ही बंदे हैं, व्यक्ति हैं, यानी कि सबका भगवान एक ही है। हम नाम अलग-अलग रख सकते हैं, कोई ईश्वर रख रहा है, कोई अल्लाह रख रहा है, अलग-अलग नामों से पुकार सकते हैं। सभी एक समान हैं, कोई भला या मंदा, मंदे का मतलब होता है भला का मतलब अच्छा इंसान और बुरा इंसान, कोई अच्छा और बुरा नहीं होता। हम इंसान ही हैं जो उसको डिटेक्ट करते हैं कि ये इंसान बुरा है, क्योंकि हमारी जो बोल सकते हो एक लिमिटेशंस होती है, हमें कुछ पॉलिसीज बना रखी हैं और ये पॉलिसीज वॉयलेट हुई तो हम कहेंगे ये बुरा इंसान है ना। तो ऐसा ही होता है ना जनरली हमारे मन में क्या होता है, ये अच्छे शब्द बोले, ये वो करे वो करे, ऐसे कुछ विचार होते हैं। वो विचार अगर ब्रेक कर रहा है वो बंदा तो मतलब वो बुरा इंसान है, और अगर वो ब्रेक नहीं कर रहा तो वो अच्छा इंसान है, भले ही मन में कुछ भी चलता रहे। तुलसीदास को पूरा विश्व ही सिरायामय लगने लगता है और वे कहते हैं, मतलब अलग-अलग व्यक्तियों की यहाँ पे राय दी गई है। अब तुलसीदास की कहानियाँ, कविताएं तुमने पढ़ी हैं, व्याख्याएं करी हैं, वैसे ही जो है अलग-अलग व्यक्तियों की यहाँ पे कहानी है सिंपल, उन्होंने बताया, उनकी राय यहाँ पे ऐड करी गई है। उन्होंने क्या कहा तुलसीदास ने, सिया राममय सब जग जानी, करहु प्राणम जोरी जुग पानी। तो उन्होंने भी ऐसी कुछ पंक्तियां यहाँ पे कही हैं। अर्थ इन्होंने नहीं बताया पाठ वालों ने, तो कोई मैटर नहीं है भाई, बड़ा मैटर नहीं है, क्योंकि एग्जाम में हमें व्याख्या करनी आएगी नहीं, ठीक है। यहाँ पे जहां तक मुझे समझ आ रहा है, यहाँ पे कुछ कह रहे हैं कि सिया राममय सब जग जानी, यानी कि वे सारे संसार को जानते थे, करहु प्राणम जोरी जुग पानी, यानी कि इसकी पंक्तियों का अर्थ मुझे भी नहीं पता भाई, ठीक है, सीधी बात है। यहाँ पे मैं मैंने पढ़ी नहीं है ये पंक्तियां कभी, चलो कोई ना, इग्नोर करते हैं, आगे बढ़ते हैं। बांग्ला कवि जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने भी कुछ पंक्तियां कही थी, घरे घरे मोर घर आछे, देशे देशे मोर देश आहे, यानी कि घर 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 में जो है मेरा घर है और प्रत्येक देश मेरा ही देश है। यानी कि तुमको समझ नहीं आया मैटर क्या बोल दिया इसने, यानी कि ये संसार, ये पूरी दुनिया ही मेरा घर है, मेरा देश है। अगर हम देश के हिसाब से बंटवारा कर रहे हैं ना, तो ये पृथ्वी ही देश है।
उन्होंने तो ये बात तक कह दी थी। अंग्रेज कवि टॉमस पेन ने भी अपनी पुस्तक द राइट ऑफ मैन में यही बात कही है, विश्व मेरा देश है और भलाई करना मेरा धर्म है। मतलब हर व्यक्ति यही कह रहा है। यहाँ पे जो पंक्तियां ऐड करी गई हैं अलग-अलग किताबों से, कुल मिला के हमें ये समझ आता है कि ये पूरा संसार हमारा घर है, तो हम लड़ किसके लिए रहे हैं, इस थोड़ी सी जमीन के लिए या क्या मैटर है। अब वो सोचने की बात हो जाती है फिर, है ना। विश्व मेरा देश है और भलाई करना मेरा धर्म। उर्दू कवि अल्ताफ हुसैन हाली मानवता के गुण को देवताओं से भी ऊंचा मानते हैं, यानी कि तुम्हारे अंदर इंसानियत होनी चाहिए। वो देवताओं का जो गुण होता है ना, देवता वाले जो गुण होते हैं, भलाई करने के जो गुण होते हैं, देवता क्या करता है, हमें आशीर्वाद देता है, हमारी मदद करता है, ऐसा ही मानते हैं ना हम लोग। तो वैसी ही चीज़ है, अगर हम मानवता रखते हैं, इंसानियत का जो गुण है वो रखते हैं, तो हमको देवताओं से भी ऊंचा ये मानते हैं। उनका कहना है फरिश्ते से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज़्यादा, है ना। फरिश्ते तो देखो, फरिश्ते क्या होते हैं, मतलब ऐसे प्रकट हो जाए वो कोई ऐसी चीज़ें, मतलब कोई मैजिकल तौर पे हमें जो है हमारी मदद करने आता है, तो हम क्या कहते हैं, वो फरिश्ता है भाई, वो मतलब वो अलग ही लेवल का है। लेकिन वो बनने के लिए जो है ना हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इतना आसान नहीं होता। तो हमें अच्छा इंसान बनना, इंसान बनना तो आसान है ना, फरिश्ता तो बनना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, लेकिन बेहतर है इंसान बनना। आप इंसान बन जाओ, मदद करो, आप फरिश्ते से कम नहीं होगे। फिर महर्षि अरविंद मानते थे कि मानवता के लिए जरूरी है स्वभाव में शक्ति, मन में शांति, हृदय में प्रेम। विनायक दामोदर सावरकर के अनुसार मानवता ही ऊंची देशभक्ति है, यानी कि जो है ना मानवता मनुष्यता एक ही चीज़ है ये। तो ये जो है ना इनके अनुसार, सबके अनुसार यही बात है कि आपको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। सूफी संत ख्वाजा मुश्युद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, अमीर खुसरो आदि मानवीय गुणों के ही उपासक थे। ये प्रसिद्ध बंदे थे इतिहास के अंदर, आपने नाम सुने होंगे इनके कहीं ना कहीं। ये जो है ना मानवीय गुणों की काफी उपासना करते थे, यानी कि उनकी पूजा वगैरह करते थे कि हाँ भाई इंसानियत होनी चाहिए, सबसे परम धर्म है ये हमारा। वे मानव मानव में कोई अंतर नहीं मानते थे। वे मानव मात्र से प्रेम और सहानुभूति के पक्ष धरते, यानी कि सबसे उनका ये मानना था कि सबसे प्रेम करो, सहानुभूति रखो सबके साथ में। महर्षि वेदव्यास, ये तो नाम सबने सुना होगा, ने भी महाभारत में इसी भावना को व्यक्त करते हुए कहा है, नहीं मानुषात श्रेष्ठतरम ही किंचित, यानी कि मानवता से बढ़कर और कुछ भी श्रेष्ठ नहीं है। यानी कि हमें पहले इंसानियत आनी चाहिए। इंसानियत का मतलब मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था, यानी कि एक दूसरे इंसान की मदद करनी हमको आनी चाहिए। अगर हम नहीं कर रहे हैं, हमारे अंदर इंसानियत नहीं है। हमें दूसरे का दुख, पीड़ाएं, कष्ट या खुशी महसूस करनी आनी चाहिए। तो अगर हम कर पा रहे हैं तो हमारे अंदर कहीं ना कहीं अब भी इंसानियत जिंदा है। देखो हम इंसान और रोबोट में क्या फ़र्क होता है, यही तो होता है, बस हम फीलिंग्स समझ सकते हैं, वो रोबोट्स नहीं समझ सकते, है ना। इस प्रकार जो है ना सभी धर्म मानवता और विश्व बंधुत्व की बात करते हैं। सारे धर्मों में एक ही जैसी चीज़ मिलेंगी। आपने धर्मों के बारे में इस किताब में पढ़ा है, थोड़ा बहुत तो आइडिया लग गया होगा।
कि अलग-अलग लोगों की क्या-क्या राय चल रही है। उसके साथ में आने वाली क्लासेज में भी आप पढ़ोगे इनके बारे में, इतिहास में भी पढ़ोगे, जब आप धर्मों के बारे में डिटेल में पढ़ोगे ना, बुद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म, इनके बारे में जब तुम कहानियां पढ़ोगे तुम्हें समझ आएगा सभी धर्म एक जैसी ही बातें कर रहे हैं। सत्य, अहिंसा, परोपकार, बंधुत्व और दया आदि ऐसे मानव मूल्य हैं जिन्हें सभी धर्म एक जैसी आस्था के साथ स्वीकार करते हैं। हर धर्म में ये बोला जाता है, कोई ऐसा धर्म नहीं होगा तुमने कुछ भी ले रखा हो धर्म, कोई नहीं बोलेगा झूठ बोलो, सब बोलेंगे सच बोलो। सच्चाई हमेशा सच्चाई की जीत होती है ना। हर कोई ये बोलेगा अहिंसा का पालन करो, अहिंसा होती है हिंसा नहीं करनी, लड़ाई झगड़े दंगे वो नहीं करने, तो अहिंसा का पालन करो। हर धर्म में यही कहा गया है। बंधुत्व, परोपकार, ये सारी भावनाएं, दया आनी चाहिए तुमको। ऐसे ये मानव मूल्य हैं जो कि सभी धर्मों के अंदर माना गया है कि हाँ ये बढ़िया है, तुमको ये एक्सेप्ट कर लेने चाहिए। यदि उपयुक्त सभी धर्मों के अनुयायी भी इस भावना को अपनाकर सभी पैगंबरों, गुरुजों व अवतारों का तथा सभी धार्मिक ग्रंथों का सम्मान सत्कार करें तो विश्व बंधुत्व की भावना अपने आप विकसित होगी। क्योंकि एक्चुअली तो क्या होता है, हमें पहले तो ये सिखाया जाता है अपना भाई ये धर्म है, जैसे हम, हम हिंदू धर्म है तो हमको क्या बताया जाएगा, अपना धर्म बेस्ट है, है ना। पहले तो ये बताएंगे हमारा धर्म बढ़िया है। मुसलमानों को क्या बताएंगे, हमारा धर्म बढ़िया है। स-, सारे धर्मों का यही है, हमारा धर्म बढ़िया है, बाकी धर्म है बस काम चला हुआ है वो तो, है ना, हमारा ही सर्वोपरि है। तो सभी धर्मों वालों को यही रहता है। तो ये उन्हीं लोगों को टारगेट करते हुए ये बात कह रहे हैं कि हमको जो है ना ये जितने भी गुरु, बाबा, अवतार, पैगंबर जो भी लोग हैं, सबको पहले जो है ना धार्मिक ग्रंथों का सम्मान तो करें, जो उनके ग्रंथ है वगैरह, धार्मिक ग्रंथ जो है उनके, उनका सम्मान तो करें, लेकिन साथ में जो है ना विश्व बंधुत्व की भावनाओं को भी बना के रखे। ऐसा नहीं है कि तुम दूसरों से नफरत करना सिखा रहे हो। आजकल तो तुम्हें समझ आता होगा, इलेवेंथ में आ गए हो यार, तुम्हें समझ आता होगा कि वोट खींचने के लिए इलेक्शंस में जातिवाद कितने नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा हुआ है ना। तो ये सारी चीजें क्या है, ये कहीं ना कहीं हमें धर्मों के अंदर जो है नफरतें बनानी शुरू कर देती है। ये चीजें धीरे धीरे होती है, लेकिन हाँ इसका असर देखने को मिलता है। ये काफी फेमस पंक्तियां है जो कि आपने सुनी ही होंगी। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कदाचित् दुख भाग भवेत्। यानी कि इनके अनुसार क्या है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, यानी कि इस संसार में जितने भी प्राणी हैं, जीव जंतु हैं, मनुष्य हैं, जो भी हैं, जिंदा है जो, वो सभी सुखी हों। सर्वे सन्तु निरामया, और सभी निरोगी भी हो जाए। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, और सभी का कल्याण हो, और सभी का जितने भी संसार में जो भी कोई है उनका, उनको कोई भी तकलीफें या दुख न हो। ऐसी बातें कही गई हैं वेदों के अंदर, ग्रंथों के अंदर। और बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग बातें अपने बारे में, अपने जो है धर्मों के बारे में बताई, दुनिया के बारे में बताई। कुल मिला के हमें समझ तो आ गया है कि हमें क्या करना है ना।
जिस प्रकार दर्पण चाहे छोटा हो या बड़ा, हमें हमारी सूरत तो दिखा ही देता है ना। छोटा सा ले लो शीशा, बड़ा सा ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट वो आपकी शक्ल तो दिखाई देगा, आप अपने आप को तो पहचान ही लोगे। ठीक उसी प्रकार ऊपर वर्णित परमार्थ पर आधारित नैतिक मूल्य, चाहे ये किसी संत महापुरुष ने कहे हो, किसी धार्मिक ग्रंथ में कहे गए हों, या फिर सचेत करते हुए मानव मूल्यों को ही जीवन में अपनाने की प्रेरणा देते हैं। यानी कि कुल मिला के ये बातें जो अच्छी बातें हैं वो किसी भी ग्रंथ किताब कहीं पर भी कह रखी हो, भले ही हमारे धर्म में हो ना हो, कोई मैटर नहीं करता, बट जो अच्छी बातें हैं उनको हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। और दुनिया का कल्याण हमें जो है, हमें मतलब दुनिया का एक अच्छा हिस्सा बनना चाहिए, ना कि बुरा हिस्सा, है ना। फरवरी 2012 में अहमदाबाद गुजरात में जो है ना ब्रह्म कुमारी संस्था के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में अमृत महोत्सव का आयोजन किया गया। अब ये जो है ना शायद पूछ भी ले एग्जाम में, अमृत महोत्सव का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया, गुजरात में हुआ था 2012 में। अब मुझे नहीं पता किस लिए कर रहे हैं, देखते हैं क्या बताएंगे इसमें से। जनसमूह को संबोधित करते हुए तत्कालीन मुख्यमंत्री ने कहा था, उस समय जो मुख्यमंत्री थे उन्होंने कहा था, विश्व एक परिवार है और हम एक ही ईश्वर की संतान हैं। यह भारतीय संस्कृति की विरासत वसुधैव कुटुंबकम की भावना का परिचायक है। यानी कि उन्होंने जो बातें कही है ना, वो जो पंक्तियां हैं वसुधैव कुटुंबकम, ये वर्ड काफी इंटरेस्टिंग है, ये वर्ड आप याद रखना, आने वाली क्लासेस में भी काम आएगा, वैसे भी जानना आसान है बिल्कुल से। वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है ना, ये नाम स्पेलिंग ध्यान रखना। तो इसका मतलब होता है सिंपली कि ये पूरा संसार जो है ना, वसुधा, वसुधा होती है पृथ्वी, ये जो धरती है ना, ये पूरे संसार ही मेरा परिवार है, मेरा घर है, सब कुछ मेरा ये पृथ्वी ही है। यहाँ पे कोई नफरत वाला सिस्टम नहीं रह जाता फिर, जब पूरी पृथ्वी को ही अपना मान लिया जाता है ना। तो ऐसी जो ये पंक्तियां हैं ये सुनने को मिलती है, ये वर्ड का अर्थ जरूर ध्यान रखना, ठीक है ना। वैसे क्वेश्चन आंसर वगैरह में भी पूछ ले शायद से, तो ध्यान रखेंगे, मैं बता दूंगा। इस सूत्र को हम अपने जीवन में उतार कर ही सभी समस्याओं से मुक्त हो सकते हैं। इन मानवीय मूल्यों को मनसा वाचा कर्मणा यदि व्यवहार में लाने का प्रयास किया जाए ना, तो विश्व का एक परिवार के रूप में परिणत होना आसान हो जाएगा। कवि की उक्ति भी इसी बात को प्रमाणित करती है, आओ इस जग की व्यथा मिलजुल कर बांट ले, विश्व परिवार में तब परिणत स्वयं हो जाएगा। यानी कि ये पूरा संसार जो है ना, उनकी जो तकलीफें हैं, जो खुशियां हैं, मिलजुल के बांटेंगे ना, तो ये पूरा संसार अपने आप ही एक परिवार बन जाएगा, है ना। तो ये बातें कही गई हैं यहाँ पे। और कुल मिला के है ना, इस पार्ट का जो है मेन लॉजिक ये है कि ये संसार मेरा घर है और मुझे इस संसार की सेवा करनी है, संसार में अच्छे काम करने हैं, भलाई का काम करना है, नफरतें नहीं निकालनी इस संसार में मुझे। तो इसीलिए ये पाठ आपको बताया गया। अलग अलग ग्रंथों से, किताबों से, कहीं से ज्ञान ले लो, आपको यही सेम ज्ञान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये था हमारा खूबसूरत सा पाठ कि धरती मेरा परिवार है, वसुधैव कुटुंबकम के बारे में, ठीक है। चलो I hope chapter समझ आ गया होगा, प्यारा सा खूबसूरत सा चैप्टर था। और हाँ, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो भाई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ अगर आप समझने के पर्सपेक्टिव से देखोगे तो हाँ भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये, बढ़िया लगा मेरे को भी।
चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।